हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं विवेक राणा स्टॉक्स में। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में उस बेल को दबाना ना भूलना ताकि आप हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। और साथ पे आप हमें टेलीग्राम, ट्विटर, व्हाट्सएप में फॉलो कर सकते हो, सभी के लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। दोस्तों जैसे आपको पता है IRCTC लगातार आज पाँच परसेंट ऊपर था, राइट। जो भी उसकी न्यूज़ थी उसके बारे में हम चर्चा बाद में करेंगे। मैं आपको बोल देना चाह देना चाहता हूँ, IRCTC को छोड़कर इस उनतीस रुपये के लखपति शेयर में रखो नज़र, ठीक है, जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। आपको स्क्रीन में उसका नाम दिख सकता है RVNL, ठीक है, रेल विकास निगम लिमिटेड। इसका OFS की न्यूज़ आ रही है, राइट। और ये क्या, इसमें कितनी सच्चाई है न्यूज़ में एक बार हम देख लेते हैं, ठीक है। साथ में शेयर करूँगा कि आपको स्टॉक को क्यों अपनी नज़र में रखना चाहिए। आपको मल्टीबैगर रिटर्न देके जा सकता है। मल्टीबैगर का मतलब ये नहीं कि आपको दो महीने के अंदर आपको लखपति बना देगा, ठीक है। आपको कम से कम तीन से पाँच साल होल्ड करना पड़ेगा। अगर आप होल्ड कर सकते हो तो डेफिनेटली भैया IRCTC को छोड़ो, इसमें पैसा लगाओ, ठीक है। IRCTC भी बढ़िया है, उसके टारगेट ढाई हज़ार के टारगेट निकल के आते हैं, लेकिन उसकी बात मैं बाद में करूँगा क्योंकि आपको पता है IRCTC मैंने आपको चौदह सौ के प्राइस के आसपास बतलाया था, अभी दो हज़ार के आसपास चल रहा है, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि मैं उसके ऊपर रिसर्च बनाऊं IRCTC के ऊपर, नीचे नीचे आप कमेंट कर सकते हो, डेफिनेटली उसके ऊपर भी एक छोटा सा वीडियो बना दूंगा। अभी हम बात करेंगे RVNL के बारे में, ठीक है। तो लेके चलता हूँ आपको। तो दोस्तों आप देख सकते हो रेल विकास निगम का मैंने गूगल में चार्ट खोला हुआ है और दोस्तों आप देख सकते हो आज स्टॉक पच्चीस रुपये का लो लगा के सपोर्ट लेके ऊपर गया है। मतलब आप बोल सकते हो जैसे आपको पता है मार्केट जैसे रिकवर करी है, आज ये भी आपका रिकवर किया RVNL, ठीक है। बात करेंगे इसकी लेटेस्ट न्यूज़ की, लेकिन बात करते हैं पहले स्टॉक के चार्ट की, ठीक है। तो अभी उनतीस रुपये प्राइस चल रहा है, तो आपको मैं दिखा देता हूँ कि इसका मेनली अब काम क्या, आपको काम तो पता ही है कि भैया ये रेलवे का कंपनी है, इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर का काम करती है रेलवे के लिए, ठीक है। तो जैसे आपको पता है कि आजकल इसकी बहुत सारी रूमर्स चल रही है, रूमर्स ही बोलूँगा, ठीक है। अभी ये कंफर्म नहीं हुई है, OFS आने वाला है, ठीक है। अब बात करते हैं कि OFS होता क्या है, अच्छा होगा बुरा होगा, एक बार आप देख लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हो जैसे मैंने गूगल में मारता हूँ RVNL OFS, तो दोस्तों देख सकते हो अगर आप ध्यान से देखोगे दो आपको दो या तीन आर्टिकल मिलेंगे। और ये जो खबर है ये अक्टूबर की खबर है, अट्ठाईस अक्टूबर को फर्स्ट इसका आर्टिकल आया था, 2020 की बात कर रहा हूँ, छः महीने पुराना आर्टिकल है। और दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पर अभी मई लिखे आ रहा है, मई का मतलब होता है कि अबर शायद ये करेंगे, इसका अभी कंफर्मेशन नहीं मिला है। तो अभी जब कंफर्मेशन नहीं मिला है तो क्यों दिक्कत ले रहे हो, चुपचाप बैठे रहो स्टॉक में, ठीक है। और दोस्तों देख सकते हो ये खबर आ रही है और इसका भी कंफर्मेशन नहीं मिला है, ठीक है। अभी मई लिखा है, government may sell ठीक है, मैं मैं sell the stake in R V N L. अभी चर्चा चल रही है, अभी इसका कंफर्मेशन नहीं मिला है। और दोस्तों देख सकते हो ये जो खबर है बहुत पुरानी खबर है, ठीक है, पंद्रह परसेंट के आसपास सेल करेगी, ठीक है, RVNL के आसपास स्टॉक में। अगर ये करती भी है, ठीक है, तो क्या ये एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा स्टॉक में? दोस्तों मुझे नहीं लगता है। अब ये डिपेंड करता है कि उसके जो प्राइस होगा वो कितना होगा। और जहाँ तक मेरी नॉलेज कहती है, जो मैंने आर्टिकल रीड करे बहुत सारे, उनमें बहुत क्लियर लिखा है कि ये जो होता है डिस्काउंट प्राइस में ही होगा, तो दिक्कत वाली बात कुछ नहीं होने वाली है, ठीक है। ज़्यादातर गवर्नमेंट इन्वेस्टर का फ़ायदा इन्वेस्टर के फ़ायदा के लिए ही करती है। तो मैं आपको थोड़ा दिखा देता हूँ मैंने कहाँ से रीड किया। तो दोस्तों देख सकते हो मैंने गूगल किया है, ठीक है, मुझे आर्टिकल मिले, बहुत सारे आर्टिकल मिले और सब में यही लिखा है कि OFS अच्छा ही होता है, इन सॉर्ट ऑफ इतना बेकार नहीं होता है, ठीक है। इसमें क्या लिखा हुआ पढ़ सकते हो कि अगर स्टॉक मतलब OFS का प्राइस अगर लोअर होगा, मतलब नीचे होगा करंट मार्केट प्राइस से, तो इसका मतलब ये नहीं कि स्टॉक का प्राइस भी नीचे आएगा, ठीक है, ज़रूरी नहीं है पहली बात तो, ठीक है। और दोस्तों लिख सकते, इसमें क्या लिखा हुआ देख सकते हो, high liquidity is actually good for such stocks, ठीक है। और if you are worried about that price will come down because of the O F S, तो आपको वरी नहीं होना चाहिए, ठीक है। बहुत क्लियर लिखा है, अगर OFS के, के वजह से स्टॉक का प्राइस नीचे आना होता तो डेफिनेटली आपका जो RVNL share है वो अक्टूबर महीने से आपका अभी आपका क्या चल रहा है, मार्च चल रहा है, छः महीने के अंदर ऑलमोस्ट प्राइस आपका 20 से 30 परसेंट भाग चुका है, तो वो कब का नीचे आ जाता अगर ये इतनी बैड खबर होती। पहली बात तो दिमाग से निकाल दो कि बहुत बैड खराब खबर है, मतलब बुरी खबर है, ये ठीक ठाक है, ठीक है ना मैं इसको अच्छे में गिनता हूँ ना बुरे में गिनता हूँ, ठीक है। भाई गवर्नमेंट को पैसा चाहिए, वो अपना स्टेक बेच रही है तो क्या दिक्कत है, बेचने दो ना भैया। जैसे आप अपना स्टेक बेचते हो वैसे गवर्नमेंट बेच रही है, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो भैया सिंपल है भैया, इन्होंने लिखा भी government wants to investor to benefit by applying buying share through O F S. तो डेफिनेटली यार अगर गवर्नमेंट के पास बहुत ज़्यादा स्टेक है, वो बेचना चाहती है तो बेचने दो ना, क्या दिक्कत है, बेचो, आप बाय करो अगर आपको करना है तो। भाई देखो OFS जब भी इसका आता है तो आपको इस चैनल में अपडेट मिल जाएगा कि इसका OFS कब आ रहा है, क्या डेट है, किस प्राइस में मिलना है, कैसे अप्लाई करना है। तो भैया अभी उड़ रही है र्यूमर्स, तो र्यूमर्स को मत देखो। अभी जब भी जो भी आर्टिकल आप पढ़ोगे वहाँ लिखा होगा मे, मे और माइट लिखा होगा, बस शायद और शायद ही आएगा, अभी कंफर्म कंफर्म नहीं है। और जब तक कंफर्म नहीं होता है तो क्या दिक्कत है, चुपचाप स्टॉक को बाय करो। मेरे हिसाब से लॉन्ग रन में आपको ये लखपति बना सकता है। मेरे इसके टारगेट स्टॉक के सौ रुपये तक के हैं, ठीक है, उसको आने में टाइम लग सकता है। तो मैं आपको स्टॉक का चार्ट दिखा देता हूँ, मैं क्यों सौ रुपये के टारगेट बार बार कहने में लगा हूँ स्टॉक के, ठीक है, ताकि आपको भी आसानी हो जाए समझने में। दोस्तों देख सकते हैं मैंने RVNL का चार्ट बोला हुआ, जब से स्टॉक आपका लॉन्च हुआ है, ठीक है, आईपीओ लॉन्च हुआ है, ठीक है, तो स्टॉक आप बोल सकते हो एक रेंज में ट्रेड कर रहा है लगातार दो सालों के आसपास, ठीक है, एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों इसने एक रेंज ब्रेकआउट दिया है, ठीक है, रेंज यहाँ पर इसने ब्रेकआउट दिया है, ठीक है। तो मैं इसमें फॉलो करता हूँ पैटर्न। मैं कभी भी देखो, मुझे देखो मैं ना प्रॉफिट एंड लॉस बाद में चेक करता हूँ किसी कंपनी के, पहले मैं चेक करता हूँ उसका टेक्निकल एनालिसिस कि उसका स्टॉक का प्राइस किस प्राइस में मिल रहा है, ठीक है। आर से चेक करता हूँ कि भैया क्या ओवर ओवरबोट जोन में तो नहीं है, कोई पैटर्न देखता हूँ कि पैटर्न बन रहा है। तो दोस्तों इस स्टॉक में पहले बना पैटर्न, ठीक है, इसको मैं बोलता हूँ यू पैटर्न. तो ये यू पैटर्न का फॉर्मेशन बना है, एक, एक हमें कंफर्मेशन मिल गया कि भैया ये जो प्राइस चल रहा है उनतीस रुपये और तीस रुपये एक अच्छा बेस्ट एंट्री प्राइस है बाई करने का, ठीक है। अगर आपको स्टॉप लॉस लगाना है तो आप लगाओ बीस रुपये के नीचे का स्टॉप लॉस, लॉन्ग टर्म के लिए बोल रहा हूँ। अगर बीस रुपये के नीचे चले जाता है स्टॉक तो भैया हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया, और अगर बीस रुपये का स्टॉप लॉस हमारा हिट हो जाता है, ठीक है, तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं इसको स्टॉक को दोबारा बाय नहीं करूँगा, मैं दोबारा बाय करूँगा स्टॉक को, फिर जब ये दोबारा से तीस रुपये के ऊपर जाएगा मैं दोबारा स्टॉक को पकड़ लूँगा। ये होती है स्ट्रेटजी, ठीक है। अगर आपका किसी एक स्टॉक में एक बार स्टॉप लॉस हिट हो जाए तो आप उसको वेट करो दोबारा उस प्राइस में आने का, और प्राइस एक्शन देखो। अगर प्राइस एक्शन बोल रहा है कि स्टॉक को बाय करो तो बाय कर सकते हो, मैं खुद ऐसे करता हूँ, ठीक है। तो भाई देखो टेक्निकल चार्ट के हिसाब से आप बोल सकते हो RVNL share मुझे काफ़ी पसंद आ रहा है, मैं खुद स्टॉक को बाय करूँगा, मैंने बाय करा हुआ है उसे तीस रुपये के लेवल से पहले ही, और मैं इसको नीचे थोड़ा एवरेज करूँगा, ठीक है। अब देखता हूँ कि कल क्या होता है, कल का वेट करते हैं। अगर आज की कामकाज की मैं बात करता हूँ तो काफ़ी अच्छी क्वांटिटी ट्रेड की गई है आज, मैं आपको दिखा देता हूँ, एन एस सी का साइड खोलता हूँ। तो आप स्क्रीन में देख सकते हो, आपको डेट मिल जाएगी उन्नीस मार्च, ठीक है, RVNL रेल विकास निगम लिमिटेड। और अगर बात करते हैं आज के कामकाज की तो उन्नीस मार्च का कामकाज दोस्तों आप देख सकते हो, क्वांटिटी तो भाई एक करोड़ के आसपास ट्रेड हुई है, ठीक है, एक करोड़ के आसपास से ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड हुई, वन पॉइंट वन करोड़ के आसपास। लेकिन जो उसका डिलीवरी परसेंटेज है मात्र ट्वेंटी परसेंट है, मतलब ट्वेंटी टू लाख क्वांटिटी लोग घर लेके गए, मात्र ट्वेंटी टू लाख, तो छोटा परसेंटेज है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन क्वांटिटी ट्रेड काफ़ी ज़्यादा इसमें आज हुई है, वन पॉइंट वन करोड़, काफ़ी अच्छा वॉल्यूम आज हुआ है, ठीक है। तो वॉल्यूम के हिसाब से ठीक है, आज आज वॉल्यूम अच्छा आया है स्टॉक में। अब बात करते हैं कि स्टॉक मुझे क्यों पसंद आता है लॉन्ग टर्म के लिए, इसका एक बार फंडामेंटल व्यू दिखाता हूँ आपको, ठीक है, छोटा सा। दोस्तों सबसे बड़ा रीजन इस स्टॉक को बाय करने का दोस्तों ये है, अगर आप इसका स्टॉक का मार्केट कैप देखते हो छः हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। अगर आप IRCTC का मार्केट कैप देखते हो मेरे ख्याल से इसके आसपास का ही मार्केट कैप है, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली एक रीजन है भैया, इतना मार्केट कैप इतना बड़ा होने के बावजूद भी स्टॉक आपका तीस रुपये के आसपास मिल रहा है, तो क्या चाहिए, डेफिनेटली पैसा लगाया जा सकता है। बस हाँ, एक आपको एक अच्छी एंट्री प्राइस का वेट करना है, उनतीस रुपये अच्छा एंट्री प्राइस है। बाकी अब स्टॉप लॉस लगाओ बीस रुपये के आसपास का और वेट करो, आराम से टारगेट के लिए आराम से आपको दिखाएगा। और दोस्तों देख सकते हो काफ़ी अच्छा डिविडेंड ये कंपनी दे रही है, फोर परसेंट के आसपास का डिविडेंड दे रही है यार, और क्या चाहिए, ठीक है। डिविडेंड खाओ मजे से, दस रुपये का फेस वैल्यू है, दस रुपये का फेस वैल्यू है, तो डिविडेंड भी काफ़ी खतरनाक मिलता होगा, इसमें ना कोई नो डाउट है, ठीक है। अगर बात करते हैं और कंपनी में क्यों पसंद मुझे आ रही थी पास्ट में और फ्यूचर में भी आएगी मुझे पसंद। आप देख सकते हो स्टॉक अपने बुक से काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है, और मैं इनके जो आप डायरेक्टर बोल सकते हो, इनका मैं इंटरव्यू सुना था जी बिजनेस पे, उन्होंने बहुत क्लियर वर्डों में कहा था कि हमारे पास पचहत्तर हज़ार करोड़ के आसपास के प्रोजेक्ट्स पेंडिंग है, समझ रहे, और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स अभी रनिंग में, रनिंग मतलब प्रोजेक्ट चल रहे हैं। पर डेफिनेटली भैया जब बुक्स में प्रोजेक्ट पड़े हैं तो किस बात की दिक्कत है, डेफिनेटली बाय करो। जैसे बताया गया आपको डिविडेंड काफ़ी बढ़िया मिल रहा है, तो हम स्टॉक को रडार में रख सकते हैं। और देख लेते हैं कंपनी में क्या अच्छा क्या बुरा है। आप एक कंपनी में एक चीज़ बुरी है, वो है कंपनी में लाइबिलिटीज़ ज़्यादा है, ठीक है, डेट थोड़ा ज़्यादा है, इस वजह से स्टॉक थोड़ा एक रेंज के आसपास ट्रेड कर रहा है, लेकिन ठीक है, ये दिक्कतें फ्यूचर में सुधार हो जाएगी डेफिनेटली, ये स्टॉक यहाँ से भी रॉकेट हो सकता है, ठीक है भाई।
दोस्तों मैंने ये क्वार्टरली रिजल्ट्स खोल रखे, आप खुद देख सकते हो। कंपनी के रिजल्ट्स आफ्टर लॉकडाउन लॉकडाउन लगने के बावजूद भी कंपनी लगातार प्रॉफिट दे रही है, आप देख सकते हो, ठीक है। अभी दिसंबर में एक दो सौ इक्यासी करोड़ का आसपास का प्रॉफिट हुआ, तो क्या चाहिए, कंपनी लगातार प्रॉफिटेबल कंपनी है और लॉकडाउन होने के बावजूद भी कंपनी प्रॉफिट में थी, ठीक है। ऐसा नहीं था कि कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी थी, आपको लॉस दिया हो, माइनस में दिया हो, नहीं, कंपनी ने लॉस नहीं, आपको प्रॉफिट दिया था। अगर बात करता हूँ उसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की कि किन किन की होल्डिंग है, तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ इसमें पैसा किसका लगा हुआ है। प्रमोटर का पैसा लगा है, मतलब वही आपको पता है, तभी ये ofs लेके आना चाहते हैं ना, तो डेफिनेटली भैया, और DII का पैसा है, तो डेफिनेटली जैसे ही ofs आता है मुझे लगता है सबसे ज़्यादा आपका DII और FII करने वाले हैं कुछ ना कुछ इसमें, ठीक है, इन्वेस्टमेंट तगड़ी वाली। ये ये होल्डिंग यहाँ से शिफ्ट होकर इन दो के पास आने वाली है, तो नज़र में रखो स्टॉक को भाई मेरे हिसाब से तो। तो भाई IRCTC को छोड़ो, उनतीस रुपये के लखपति शेयर में रखो नज़र, ठीक है। करोड़पति तो नहीं बनाएगा आपको, डेफिनेटली आपको लखपति बना देगा अगर आप स्टॉक को रडार में रखते हो नेक्स्ट पाँच सालों के लिए, ठीक है। नेक्स्ट पाँच सालों की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, एक दो साल की बात नहीं कर रहा हूँ। तो डेफिनेटली स्टॉक को लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में ऐड करो, बार बार कह रहा हूँ, ठीक है। ये स्टॉक काफ़ी अच्छा है। बाकी ofs की न्यूज़ जब भी आती है आपको इस चैनल के माध्यम से अपडेट मैं दे दूँगा। तब तक के लिए जय हिंद।